नमस्कार स्वागत है आप सभी का उमारी खास पेशकर्स डिबेट इट एट में मैं हूँ आपके साथ हितेश व्यास डिये पर रार रुके की हरताल ये सवाल हम पूछे जार पूछ रहे हैं जी बतादे आपको कि 36 गर में मुख्यमंत्री भूपेश बखेल ने राज्य के करम संगाई भत्ता और साथवे वेतनमान की अनुसार ग्री भाड़ा भत्ता भी की मांग पर अभी भी अडिग है फेडरेशन का साफ तोर पर कहना है कि अपनी मांगों को लेकर 22 अगस्त से अनिश्चित कालीन हरताल पर आंदोलन किया जो है उसको किया जाने वाला है उसमें को इसी मुद्धे पर आज जानने समझने की कोशिश करेंगे हमारे साथ में इस से जुड़े तमाम पक्ष से प्रतिनी दी हमारे बीच में रहेंगे उनसे चर्चा करेंगे सवालों के जवाब तलाशने की कोशिश करेंगे पहले चोटी सी रिपोर्ट के जरिए इस पूरे मसल जब पूरे प्रदेश की निगाहें 22 अगस्त से होने वाली करमचारियों की अनिश्चित कालीन हर्ताल पटिकी थी उससे ठीक पहले सरकार ने ऐसी सियासी बिसात बिचाई है कि कई संगठनों और निताओं के मनसूबे पर पानी फिर गया जिन करमचारी निताओं ने हर्ताल का बिगुल भूंका था उन्हें मुख्यमंदरी से मिलने का मौका नहीं मिला और जो हर्ताल से दूर थे वो सरकार के पास बैठ कर डिये की सौगात लिया है नरसल सीएम भूपेश से शनिवार को शाम को उनके निवास का रले में 36 गार अधिकारी, 36 गार करमचारी अधिकारी महासंग के प्रतिनिधी मंडल ने सौजन ने मलाकात की और इसी मौके पर मुख्यमंद्री ने 6 प्रतिशट डिये बढ़ाने पर सहमती ब्रदान की और एरियर के मसले पर भी मुख्य सचियू से चर्चा करने की बात कही वहीं सात्वे वितनमान की अधार पर एचारे बढ़ाने की मांग पर सीएम ने सकरात्मक रूप से विचार का भरोसा दिला है साथी हर्ताल अवधी को अवगाश में शामिल करने की मांग पर मुख्यमंद्री ने कहा कि 22 अगस्त से प्रुस्तावित हर्ताल पर करमचारी यदी नहीं चाते हैं तो इस मांग पर भी विचार होगा इधर करमचारी अधिकारी फेडरेशन ने 6 फीसिदी डिये की स्विक्रिती को नकार दिया है अलग-अलग 90 संगु के समर्थन प्राप्त वाले फेडरेशन ने तै किया है कि अपनी मांगों को लेकर 22 अगस्त से अनिश्चित कालीन हर्ताल पर जाएंगे अनिश्चित कालीन अंदोलन करेंगे। कल हमें मीडिया के माध्यम से ज्यात हुआ है कि कुछ है तथागतित नेता जो फेडरेशन से जिनका कोई वास्ता नहीं रहा है जिनको करमचारियों के संबन में कभी उन्होंने कोई बड़ा अंदोलन कभी नहीं किया है इसे लोग कल सियम के यहां गए और कुछ बात किये उससे हम लोग सहमत नहीं है हमने आज यहां पर पूरा बैठक रखे हैं पुरे प्रदेश भर के 90 संगठन के प्रांतध्यक यहां बैठे हुए है और सब लोग यादता है कर रहे हैं कि आगावी 22 अगस्त का जो आंदोलन है उसको किस तरह सफलम को बनाना है इधर कॉंगरिस ने सीएम द्वारा 6 फीसिदी डिये की स्विकृति का स्वागत किया है कॉंगरिस संचार प्रमुक सुर्शील आनंद शुकले ने कहा कि राजसरकार करमचारियों की मांगों को पूरा करने के लिए सदयव तक पर है करमचारी अधिकारी महासंग से हुई मुलाकात को फेडरेशन ने स्विकृति करमचारी अधिकारी महासंग से हुई मुलाकात को पूरी तरह से नकार दिया है साथी 22 अगस्त से अनिश्चित काली नहर्ताल पर जाने की रणनीती तैयार कर लिए अब देखना होगा कि फेडरेशन की मांगों की बीच सरकार क्या तोड निकालती है सपनिल गौरखेडे, INS 24-7, राइपुर तो कुछ विलागर मोटे-मोटे तोर पर अगर इस्तिती बताएं तो 36 गर्ब में अभी डिये की रूप में जो राशी है वो 22 फीसिदी है लेकिन मांग यह है कि केंद्र के बराबर इसे किया जाए चुकि इससे पहले लगातार ये बाते रही है और सरकारों के तरफ से बीये बाहता है कि हम केंद्र के बराबर कर्मचारिओं को देंगे एचारे को बढ़ाने की मांग भी की जा रही है साथ में बेतनमान के आधार पर तो कुल मिलाकर यह सब बाते थी जिसको लेकर 22 तारीक से अनिश्चित कालिन हर्ताल पर जाने का एलान करमचारी फेडरेशन के तरफ से किया गया इस बीच कुछ करमचारी मिलकर CM से जाकर मिल ल भारतियंदा पार्टी के वरिष्णीता हैं डॉक्टर विमल जी बहुत स्वागत आपका मेरे साथ में कॉंग्रेस पार्टी के प्रवक्ता अजय गंगवानी जी हैं अब इसे में इसे किस तरह से लिया जाए यह कभी जीवन में हर्ताल नहीं करते हमारे फेडरेशन से तूट करके अलग रहने वाले लोग हैं और यह 36 गड़ का दुर्भाग है कि जो गणेश दुर्गा का चंदा नहीं देता ना वह हिसाब मंगता है मुख्यमंत्री के पास इनको जो मिलाने के लिए ले गए यह अधिकारी हमारे साथ चल किये हमारे फेडरेश जाया है कि केवल यह लोग मुख्यमंत्री को पुरानी पेंशन योजना लागू करने के लिए धन्यवाद बधाई देने कहते हैं बाहर निकल करके कुछ भी बोलने बात लगे कुल मिला करके 6% महंगाई भत्ता 36 गड़ करमिचारी बिल्कूल वरदास नहीं करेगा उसका द नगद लिये दे तीथी से लिए फिर करमिचारियों के लिए वहेद भाव की नीति क्यों है और करमिचारियों के साथ जो साजिस के तार चल किया जाँ एसे अधिकारियों को मुख्售ंत्री Cambete को चिन्नित करना बहुत जोर्री है जो हर्तालनी किया थ उसको ले जाने वाले कोन अधिकारी है चर्चक कराने वाले कोन है इस पर भी गहराईज बात करना चाहिए छै प्रतिसत महंगाई भत्ता पर 36 गड़ करमचारी अधिकारी फेडरेशन सहमत नहीं है और बलकि उनके करना आज बड़ा जोस खरोस के साथ इतने करमचारी ने तैक अठर हुए और सब का एक लाइन का बात है कि 22 अगस्त से अनिश्चित काली आंदोलन अनिवार यता होगा अब मुख्य मंतरी जी को वापस लिवाना है लेकिन जा साथ मैसेच मैसेच ये भी तो जा रहा है कि आपके फेडरेशन में एक्ता नहीं है और उसमें से कुछ लोग मिलकर जा रहे हैं और प्रतिनिदी मंडल की रूप में जाकर सीम से मुलाकात कर रहे हैं और उसके बाद यह आश्वासन वहां से मिल रहा है सहमती मिल जा रही है कि हाँ 6 पीसेदी हम बढ़ा देंगे और उसके बाद बार आकर बकायदा बताया जा रहा है तो इसको किस तरह नाम फ्रेडरेशन है नहीं साहब कभी फ्रेडरेशन के नाम से अंदोलन करते हैं कभी महंगाई भत्ता के नाम से अंदोलन करते हैं अभी मिलने गया तो महासन के नाम से गया हैं जिनके तीन-तिन बाफों के बारे मेरे सिमध बोल यह हमारा जो प्रेडरेशन पाच दिन अंदोलन किया चर्टा उससे होनी चाहिए हमने वांग पत्र प्रस्तुत किया हरताल हमने किया एप अधिस जानकारी मिली है कि मुख्य मंत्री जी चर्चक ले बुला हैं लेकिन वहां भी 6% के बात होगी जो निश्चित तोर पर पूरे प्रदेश में अंदोलन 22 तारिक से होगा अजय कंगवानी जी किस तरह से लिया जाए इस पूरे घटना करम को 22 फीसेदी डिये मिल रहा है 34 की डि पर होना चाहिए अब यह तो संकट किस्तिती है कैसे देखते हैं अजय जी किते श्रादी विजय जाजी वरिष्ट करमचारी लेता है उनकी बातों को पूरा संवान है अगर कुछ करमचारी या करमचारी संगठन अपनी मांगों को लेकर शांती पूर आंदोलन कर रहा है प पदिली मंजल हो था जो ओपी शर्मा के नेतितु में मुख्यमंदी से मिला और मांगों को इनकी दो छे फूत्री मांगे है ते श्रादी आवा ठोड़ी क्लियर नहीं है जी जी आपकी बात हम अच्छे से सुन पा रहे हैं जी व्यादी दिखे कहीं लगे ये छे फूत्री म मांगों को लेकर लगातार ये आंघूलन कर रहे हैं मानिय मुख्यमंदी रत्टीक कर दूर से इंकी मांगों पे सभीडल सी दिन से विचार कर रहे हैं मुख्य शची के लेत Και कमिटी भी म disfrutches और ढहे है और कुरमायों पर प्दिनिदी मंदल है छे कि परद किम पांग है लि पुकिम्झे जान वह निए से था समय 내ख विश्याइश्य दोजीba क काई मान्य मुख्यमकर लगाता संपर्त में। लेकिन गंगवानी जी यहां पर तो विजय जासाब यह कह रहे हैं कि जिन लोगों की मुलाकात हुई है वो करमचारी इनके फेडरेशन से जुड़े ही नहीं हैं उनको कौन मुलाकात करवाने के लिए ले कर गया उन अधिकारियों पर भी विजय जासाब यहां पर सवार खड़े कर रहे हैं वह कह रहे हैं हमारी फेडरेशन की बिलकुल एक सुत्री मांग के तहती तमाम चीज़ा हैं कि हमारे को बिद के बराबर एचारे के संबंदी जो मांगे हैं उस पर अडिक हैं और कह भी रहे कि हर्ताल तो होगी बाइस तारीक को इस पर क्या कहेंगे करमचारी संगठम है उसमें 90 से जड़ा संगठम जोड़े हैं और कहीं थोड़ा सा जो इनमें आंतरिक मद्वे या विचार पड़िवरतन हो सकता है यह उनका आंतरिक मामने है उसमें मेरा कमिंग करना में उचित नहीं मानता है लेकिन हमारी नियत, निती और मंचाफ कोई तर्फषत है कि इनके दर जो छे मांगे रखी गई है माने मुख्य मंती और मुख्य सचीर की कमिटी पूरी सवेदर सीलंग से काम कर रही है और यह पहली बार में हो रहा है हमने लगातार इन सार्व की इन साम में करमचारी को इस अज करमचारी के दोजाद चार में जो ततकाली नटल सरकार ती इतेश प्राजदी जो ओल्ड पेंशन स्कीम को हटा के एक पुंजीगत नेरा इंको पा थूपा गया आज जो करमचारी के दोशे के लिए बैसन स्कीम नहीं थी क्योंकि करमचारी के उनको पैसा मिलता है वो म करमचारी समर्थक होने का जो घर्याली आसू बहार ही है लेकिन का चिरित प्रसम में आ रहा है आज को रोना कारमचारी के पूरे देश में वेतन करमचारियों में कट्रिस पदं की स्कमी कट्वती के इंद शकार और बात पर साथे राज्यों में किगी हमने एक रुपे की सब्सक्राइब करें तो कहें हमारी सरकार लगातार इनके करमचारी के हितों कर दो कर दो करमचारी हमारे करमचारी है करमचारी के पाजला करमचारी के हित हमारी पहले प्रात मिखता है तो करमचारी फेडरेशन साफ तर पर कह रहा है कि हमारी जो मांगे है उस पर विचार नहीं किया गया तो 22 तारीक को अनिशित काली नहरताल तय है टॉक्टर विंबल चोपड़ा साब किस तरह से ले रहे हैं क्योंकि 15 साल सत्ता में आप भी रहे और ये समस्याएं आपके सामने भी ये सवाल आपके सामने भी लगाता रोटता रहा अब एक बार फिर से इसी तरह की इस्तितिया पर है इस पर क्या कहेंगे सर आपके तरह के साब ये ठोल की पोल वाली सरेकार है ये सरकार के आती कि 36 गड़ की आती बहुत अच्छी है हमारा जो है खजाना भरा हुआ है करजे में चल रहे हैं और कर्मचारियों को देने के लिए पैसा नहीं और चिला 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 के कहते हैं कि हमारी आर्थिकिति थी 36 गड़ की आर्थिकिति थी देश में सारे राज्यों से सबसे अच्छी है तो क्या हो गया भिया कर्मचारियों को पैसा देने में आपके पास कहां से आप जो है वो अपने आपके खजाने के ताले को चाभी लेकर भाग गये हैं और कुल मिला के जो अठी पुलाया गया बुख्यमंत्री के दौरा आये बात कीजिए और उनको बुला करके 6 परचिन जो है आता अथा हूं गंगوानी जे आपके पास आता साड़ कारो केwenल कि लेचान चुए टो इनके हाथ में जाएगा वो वेंग में जाएगा करजां चुकाने में यह ठाकरी जमीन जो है वो मापिया के रूप में कांगरेक्स के लोग तब्जा कर रहे हैं खजानी में कैसा आएगा कहा साप इनके हाथ पाउं फुले हुए नि- ilek pas कुछ है नहीं ये सिर्फ बोल रही है कि हम करमचारी हिस्थ की बात करते है अरे तो आप कर्मचारी कि बात करते हो तो आपको पहले से ये कर लेना था कि आज आप बुर रहे कमीटी गठीच की गई सराप बंदी पर आपके साथ में फूट डालने की कोशिश की गई गंभीर आरोप पो लगा रहे हैं वह इसाफ तरू पर कहा रहे हैं कि सरकार की माली इस्तिती ठीक लिहाजा इस तरह से करमचारियों के साथ में फूट डालने की कोशिश की गई गंभीर आरोप पो लगा रहे हैं गवाने जी क्या कहेंगे इस पर लियाज जी यही भासी जंता पार्टी का चरित तो रानेतिक पाखंड है यह करमचारी समर्शक होके घर्याली आतू बाहने का प्रयास कर रहे है वो गोरा पत्री जोनक है यह जो करमचारी संग्मेजन का आंच्रिक मदेद हो पकता है उसका अरोप सरफार पर लगाना पूली तरह गला तक अधिकि सब्सक्री बात यह है कि आज बड़ी-बड़ी बात कर रहे हैं आज हम ओल्ड पैसे मिलागू करने का प्रयास करते हैं नौना सांसाद है केंद्री मंत्री है करमचारी को हग का 17240 कोड पैसा और हमारा इस्दान यह देने का प्रयास इनके जा जा रहा है जिए इस बाग को प्रस्पष करने को चैनल पे यह दोरें सेरित लिए आप एक बात करते हैं इसे समझ में नहीं आए कि कौन क्या कहना चाह रहा है एक एक करके बात करते हैं जी जी गंगवाणी जी बात समक्विट कीजिगा यहीं इनका दोरा चिरित रहा है केंडर की नोधी सरकार हमारा 55,000 कोड़ रुपर रोग के रखती है आज यसी चतिपूर्थी हम उसके बढ़ाने के लिए बात करते हैं पास साल के लिए चतिकर उस पादक राज्जे है पाच हिज़ार कोड़ रुपर के नुक्सान पारी योजना है करमचारी के महबब पर पूरी तरह से कारेंगे तो कहीं न कहीं यह दोरा सिर्थ है केंडर के मोजी सरकार आपका पैसा देना नहीं चाहती और उनके प्रोक्ते हाप एक्का आरूप लगाए पच्पन हजार करोड रुपे जो पैसा है राज्य के हक का वो प इनको पचीस हजार करोड तो कुछ दिखता ही जैसे पचीस रूपए है इनको हिसाप मेले मुक्यमंत्री जिसे पूछना चाहिए कि कितना रूपे केंड का बचा है चार हजार करोड रुपे जो है केंडर ने अभी परसों दिया इनको और मैं बता दू जितना ये बोल रहा है ना पचीस रहार करोड उससे जादा केंडर की गैरेंटी से एक करजा ले चुके हैं इसलिए प्रधान मंत्री आवाज के लिए 700 करोड रुपे का जो करजा इनको बना करना है कि आप ऐसे ही करजे में लदे हुए हो आपको कौन रुपिया आरोप पतरोप के बीच में हमारे साथ में विजय जासाब भी हैं विजय जासाब करमचारियों के हित्थ की संदर्प में आप लगातार बाते कर रहे हैं डी ए ए एचारे इन संबंदी आपकी सब्सक्राइब तो क्या रास्ता होना चाहिए इस पर क्या कहेंगे सब्सक्राइब प्रते करमचारी का छोटे करमचारी का प्रती महां डेढ़ हजार रूपय और जैसे जैसे उपर बढ़ेंगे धाई हजार तीन हजार रूपया आर्थिक चती एचारे और ग्री भाड़ा इसके महंगाई भत्ता के कान हो रहा है जब प्रदेश में सात्वा वेतनमान पैसा है तब तो करें गंगवानी जी एक चीज में आपको निवेधन करना चाहूंगा कि यह जिन लोगों को आप लोगों ने बुलाया चर्चा करवाया जिसने भी करवाया वो लोग माननी मुख्यमंत्री जी के खिलाब दिल्ली राहुल गांधी जी के पास धरना देने के जंतर मंतर में 17 जुलाई को जाने वाले थे ट्रेन चुट गया ट्रेन बंद हो गया इसलिए लोग नहीं गया यह आपके पार्टी और आपके मुख्यमंत्री के खिलाब काम करने वाले लोगों को किस अधिकारी ने वहां ले गया और चर्चा खरा इस पर आपको चिंतन करन करेंगा 25 जुलाई से बियाश जिए 29 जुलाई तक कि हमने हरताल किया 5 दिन का शचर्षक दांदोलन कर्मचारियों का मांग पूरा ने हुऊ बलक्य मुख्यमंत्री चर्ष का वेतन से लुक्य उन्हुरे मेहने बड़ा मंत्रियों का साठY मंत्रियों का साथ हजार बढ़ा और विधायकों का पचास हजार बढ़ा मैं गलत बोला हूं तो आप इसको प्रमानित कर दीजे हमारा कहना है कि सरकार और सरकार में बैठे जो सदन के लोग हैं पहले हर्ताली करमचारियों से बात और चर्चा तो करो ऐसी कौन सी परिस्थिती थी जिन से मुलाकात हुई जिस प्रतिनी निमर्णल से मुलाकात करवाई गई वो फेडरेशन से जुड़े हुए नहीं थे फेडरेशन से जुड़ेवे जादातर करमचारियों और जो अधिकारी हैं उनका साफ तोर पर यह मानना है कि जो मांगे इनकी तरफ से रखी जा रही हैं उन मांगों पर विचार होना चाहिए उस पर कुछ फैसला होना चाहिए क्या सरकार की तरफ से रास्ते खुले हुए हैं द्वार खुले हुए हैं कि इनके जो प्रतिनीदी मंडल हैं उनसे जाएं उनसे बाचीत करें जैसा कि आपने अभी कहा भी क्या उम्मीद को इस बारे में करें क्योंकि 22 तारिक से अनिश्चित कारी हंतार पर जाने का अगर अलान कर रहे हैं तो जाएट दोर पर जन्नता भी इससे प्रभावित होगी सरकार के काम काज भी इससे प्रभावित होंगे च्या कहेंगे सब व्याज जी मैंने सबसे बच्टर के शुराप में कहा था रास्ते हमेशा खुले हैं चर्चा के लिए इनकी मांगों पे सान्बूती पूर विचार किया जा रहा है छे मांगे रखी गई है पूरी उन पर वागत है मुख्यमंती जी हमेशा जो रस्ते है वो चर्चा ते खुलत स्वागत है इनका और मोस्ट वेलकम है आयां चर्चा करें जी चोपरा साब पाइनल कॉमेंट की रूप में अपने बात रखेगा जी आये सभिकारी जो हैं उनकी तंखा उल्गार विचे तो उन्हों ने बढ़ा दिया वाकी कहों बाकी कर्वचारी क्या राज के हीत में काम नहीं करते हैं क्या दूसरा आप ब्लेकमेल करते हैं कि आप यदि हर्ताल नहीं करेंगे तो फांच दिन की तंका आप को दी जाएगे खांच दूस्ट दैती जाएगे और जो लोग हर्ताल करेंगे उंके लिए अलग तल उचे लेगा हर्ताल इस प्रपार का दोरव आपच्ड और फिर्फ जवान से बोलना कि कर्मचारी हित में काम करेंगे सव्वेदन सिले मुख्यमंत्री जी ने बात क्यों ने के जिविजाजादी बैटे इनके संगठन को क्यों नी बुलाया गया इनसे चर्चा क्यों नी की गई आप जो है कुछ लोगों पर बुला करके सध्यंद्र करके चलिए लेकिन अब तो चैनल पर नैशन चैनल पर जो हैं कॉंग्रेस परटी के जिम्मधार प्रवक्ता स्वय में कह रहे हैं कि आई रास्ते खुले हैं बात करने को तयार हैं अभी बात तो बिलकुल करेंगे किस से करेंगा मुख्यमंत्री जी से तो करेंगे प्रधान तो बाकी तो हमारी 14 सुत्री मांग के लिए पिंगवा कमेटी गठी था वो लंबे प्रक्रिया में वह जब होगा तो तो कुल मिला करके कहीं न कहीं भ्रह्म पएदा करके वास्त्री खर्टाल करने वाले चलिए ठीक हैं बहुत लंबी कर सकते थे लेकिन फिलाल आप तिनों तो दूसरी तरफ जासाब भी कह रहे हैं कि अगर रास्ते हमें चर्चा के लिए जरूर जाएंगे तीन सुत्री मांगे फेडरेशन की हैं फेडरेशन के लोगों का कहना है कि जिन प्रतिनीदी मंडल ने जाकर आप सी एम से बलाकात की वह इस फेडरेशन से जुड़े उनको नहीं मानेंगे और कुल मिलाकर ये कहा है कि जो उनकी तीन सुत्री मांगे हैं उस पर ये बने हुए हैं और अगर वो मांगे पूरी नहीं होती है तो 20 तारिक से अनिश्चित कारीन हर्टाल पर ये जाएंगे अब देखना होगा कि क्या इस से पहले कोई रास्ता इस म झाल